Everyone, this is Manish, welcome to my YouTube channel Educo Classes. सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत thank you मेरे चैनल के साथ जुड़ने के लिए। अगर आप ये वीडियो आप पहली बार देख रहे हो तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बाद जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि हमारा हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपकी प्रिपरेशन और भी अच्छी डायरेक्शन में मूव हो। तो आज का जो वीडियो है लेक्चर नंबर सेवन, जिसका नाम है Types Of Assessment. तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले मैंने लेक्चर सिक्स तक आपको वीडियो प्रोवाइड कर चुका हूँ। अगर किसी ने भी वो वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाएं, वहाँ पर क्लिक करें, क्योंकि वो बेसिक चीज़ें पहले जाननी है तब जाकर आ ये लेक्चर Types Of Assessment आप जानेंगे तो ज़्यादा बेनिफिट बेनिफिट आपके लिए होगी। और ये वीडियो उन सारे स्टूडेंट्स के लिए हैं, उन सारे एस्पायरेंट्स के लिए हैं जो तैयारी कर रहे हैं UGC NET का, B.Ed, CTET, KVS, PGT का। तो उन सारे स्टूडेंट्स के लिए है जो DElEd कर रहे हैं, DIET कर रहे हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी से कर रहे हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, बस आप इस वीडियो को देखें, आपका कंसेप्ट क्लियर होता है। ठीक है, तो आज स्टार्ट कर रहे हैं Types Of Assessment को। ASSESSMENT Assessment का हिंदी वर्ड्स होता है मूल्यांकन। तो base on the basis of how it is used, मूल्यांकन का यूज कैसे करना है और उसका रिजल्ट क्या आएगा, मूल्यांकन के बाद जो रिजल्ट आएगा उस बेस पर हम ASSESSMENT को चार टाइप्स में डिवाइड करते हैं। ऐसे मेनली दो ही फॉर्मेटिव और सबमेटिव पढ़ाया जाता है, लेकिन यहाँ पर मैं चार करूँगा। बहुत जगह पर आप इससे ज़्यादा भी देखने को मिलेगा, लेकिन जो आप इम्पॉर्टेंट जो है इसको मैं आपको डिस्कस कर रहा हूँ, जिसमें प्लेसमेंट PLACEMENT ASSESSMENT है, formative Assessment है, डायग्नोस्टिक ASSESSMENT है जिसको डायग्नोसिस भी बोलते हैं, डायग्नोसिस ASSESSMENT है और Summative Assessment है। तो वन बाय वन इन चारों को डिस्कस करते हैं, बने रहे मेरे साथ और देखते रहे अंत तक। वीडियो पसंद आने पर लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि sharing is caring. Personal assessment, personal assessment जो है place students according to prior achievement. Students के प्रायर अचीवमेंट यानी जो स्टूडेंट का इनिशियल अचीवमेंट होता है उसके बेस पे इसको असेस किया जाता है, मूल्यांकन की जाती है। या फिर पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स, स्टूडेंट्स की पर्सनल कैरेक्टरिस्टिक्स को मूल्यांकन की जाती है पर्सनल PLACEMENT Assessment में। ठीक है, इसके तहत ये एक यूनिक इंस्ट्रक्शनल स्ट्रैटेजी है, किसके लिए? टीचर्स के लिए, क्योंकि जब उन्हें प्लेसमेंट टेस्टिंग लेनी होती है कि जैसे कि आप क्या करना हो कि टेस्ट कॉलेज में या फिर यूनिवर्सिटी में जब आपको आप मतलब प्लेसमेंट के लिए आपको टेस्ट देनी होती है, it is the base assessment for उन सारे स्टूडेंट्स के लिए जो प्लेसमेंट उनको चाहिए यूनिवर्सिटी में, कॉलेज में। तो टीचर्स के लिए ये बहुत ही अच्छा एक PLACEMENT Assessment होता है जो कंडक्ट करता है। प्लेसमेंट जो इवैल्यूएशन है, we know ये प्री ASSESSMENT है, इसको प्री प्री ASSESSMENT भी कहा जाता है, ठीक है, और इसको इनिशियल ASSESSMENT भी कहा जाता है क्योंकि फॉर्मेटिव Summative Assessment से पहले की जाती है, इसीलिए इसको इनिशियल ASSESSMENT और प्री ASSESSMENT भी कहा जाता है। ये पॉइंट को आप नोट डाउन कर लेंगे, ये सारे स्क्रीनशॉट आप ले लो, आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा। This type of assessment is used to know what the student's skill level is about the subject. इस ASSESSMENT का यूज इसलिए की जाती है कि स्टूडेंट्स का स्किल लेवल और किसी भी सब्जेक्ट में कहाँ तक पहुँचा है, ठीक है, जानने के लिए किसी भी सब्जेक्ट में उसका स्किल लेवल कहाँ तक पहुँचा है, इसको जानने के लिए इस ASSESSMENT का यूज किया जाता है। ये हेल्प करता है टीचर्स को एक्सप्लेन करने के लिए। मान लेते हैं कि अगर इनिशियल स्टेज में, मान लेते हैं स्टार्टिंग में ही अगर बच्चा का हम किसी सब्जेक्ट का मूल्यांकन कर लेते हैं तो हमें पढ़ाने में उन्हें क्या प्रोवाइड करनी है, कैसे उन्हें और क्या ऐड ऑन करना है, किस लेवल से पढ़ाना है, ये हमें एक टीचर्स को क्या करता है, हेल्प करता है उन्हें मटेरियल को प्रोवाइड करने में, कंटेंट को प्रोवाइड करने में। तो ये बहुत ही स्टार्टिंग इनिशियल ASSESSMENT है और बहुत ज़्यादा बेनिफिट है। Next, formative assessment. Formative assessment integral part है टीचिंग एंड लर्निंग का, ठीक है। ये ऑनगोइंग प्रोसेस है, ये आपका, इसमें आपको मार्क्स नहीं दिया जाता, फाइनल मार्क्स आपको नहीं दी जाती है। ये आपकी आइडेंटिफाई करती है आपकी प्रॉब्लम्स को, आपकी जो डाउट है उसको क्लियर करता है, उसको आइडेंटिफाई करने के लिए और उसको रिमीडीज करने के लिए, इम्प्रूव करने के लिए इसको ASSESSMENT का आपकी ज़रूरत होती है। formative Assessment, जैसे छोटे छोटे टर्म मैंने बताया था आपको कि एग्जाम ली जाती है, तो formative Assessment आपका काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके आपकी प्रॉब्लम को पहचानने में और उसको री इम्प्रूव करने में, रिमीडीज करने में। ये फ्लेक्सिबल होता है, काफ़ी डिजाइन, इसको फ्लेक्सिबली डिजाइन की जाती है और इसको टीचिंग जो होता है मॉनिटरिंग की जाती है during learning strategy instructions, okay, मतलब मॉनिटरिंग किया जाता है टीचर के द्वारा छोटे छोटे ओरल क्वेश्चंस वगैरह पूछकर, ठीक है। Feedback to the learner is immediate, इसमें फीडबैक दी जाती है, लेकिन फीडबैक तो आपका Summative Assessment में दी जाती है, लेकिन फीडबैक उसमें लेट होता है, इसमें फीडबैक इमीडिएट दी जाती है आपको, मतलब टेस्ट लिया जाए तुरंत आपको क्या किया जाता है, फीडबैक दी जाती है, ठीक है। इसमें फीडबैक देने से क्या होता है कि लर्नर की बिहेवियर में चेंज आती है और उसकी अंडरस्टैंडिंग अच्छे वे में मूव करता है, ठीक है। इस ASSESSMENT में सिर्फ टीचर्स की बेनिफिट नहीं होती, इसमें स्टूडेंट्स का भी बेनिफिट होता है, और सॉरी स्टूडेंट्स का भी बेनिफिट नहीं होता, टीचर्स का भी बेनिफिट होता है। अगर मान लेते हैं कोई स्ट्रैटेजी जो टीचर जिस मेथड से पढ़ा रहा है वो बेनिफिशियल नहीं है, तो टीचर अपनी स्ट्रैटेजी में, अपनी जो स्किल में क्या कर सकता है, चेंज कर सकता है, ठीक है। और काफ़ी मतलब as a coach, as a guider, as a mentor कह सकते हो, अपनी स्ट्रैटेजी को चेंज करेगा और ज़्यादा इन इन्हेंस करने के लिए, टीचिंग लर्निंग को इन्हेंस करने के लिए और ज़्यादा न्यू टेक्निक का यूज कर सकता है। तो ये formative Assessment दोनों के लिए हो जाता है, टीचर्स और स्टूडेंट्स के लिए। Formative Assessment powerful statement types of assessment भी कहा जाता है, जो इम्प्रूव करता है स्टूडेंट्स के अंडरस्टैंडिंग और परफॉर्मेंस को, तो इसीलिए पावरफुल इसको कहा गया है, ठीक है। इतना पॉइंट आप याद रखें, काफ़ी है, ठीक है। Now next third is summative assessment. Summative assessment जो है it's a comes at the end of the course या टर्म। जब कोर्स खत्म हो जाती है या फिर सिलेबस खत्म हो जाता है, तब लास्ट में जो आपका ASSESSMENT की जाती है, मूल्यांकन की जाती है, तब इसको Summative Assessment लिया जाता है। इसको terminal assessment of the learners भी कहा जाता है, terminal assessment of the learners performance कहा जाता है। Determine the extent to which broad objective is are achieved. यहाँ पर मतलब आपको बहुत बड़ी आ, इसका जो ऑब्जेक्टिव है ब्रॉड है, ठीक है। इसमें आपका इस प्रकार के ASSESSMENT में आपको ग्रेड दिया जाता है, पास या फेल नंबर दी की जाती है जीरो से हंड्रेड तक। जो कहने का मतलब है सबमिटिव है तो आपको टेक्स्ट एग्जाम जो होगा एक बार इसको आपको रिचेंज नहीं कर सकते। इसमें आपने एग्जाम देकर आया, उसमें आप फाइनल एग्जाम वो आपका सबमिट हो गया, उसका रिजल्ट आएगा और उसमें पास या फेल या जितना ग्रेड जितना मार्क्स आया उस अकॉर्डिंग आपको आपके परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग आपको दी जाएगी। इसमें फीडबैक दिया जाता है आपके सक्सेस या फेलियर होने के बाद, है ना। इस थोड़ा सा फीडबैक देने का जो ड्यूरेशन है लंबा हो जाता है, ठीक है। उसके बाद स्टूडेंट्स हैज पास्ड या fail, it's so amount of learner success in meeting the assessment. और ये जो डेटा है आपका, ये आपके नेक्स्ट लेवल में पहुँचने में, नेक्स्ट लेवल में आपको ज़्यादा हेल्प करता है, नेक्स्ट लेवल को अचीव करने में, नेक्स्ट लेवल को सिलेक्शन करने में। आप क्या चूज करना चाहते हो, टेंथ के बाद कौन सा स्ट्रीम लेना चाहते हो, आपके टेंथ के फाइनल मार्क्स के बेस पर आप डिसाइड करते हो कि साइंस के तरफ जाना है, कॉमर्स के तरफ जाना है, आर्ट्स के तरफ जाना है या पढ़ना ही नहीं है। तो इस तरीके से आपकी ASSESSMENT डिसाइड करेगी, ठीक है। नेक्स्ट आता है डायग्नोसिस ASSESSMENT. डायग्नोसिस आपको पता ही है कि जब हमें प्रॉब्लम्स होती है उसको सही किया जाता है, उसको में चेक किया जाता है, फाइंड आउट किया जाता है कि प्रॉब्लम कहाँ पर है। सिमिलरली यहाँ भी वही चीज़ें है कि अगर बच्चे में मान लेते हैं कि टीचिंग के दरमियान अगर बच्चे में जो प्रॉब्लम आता है, उस प्रॉब्लम आने के वजह से जो प्रॉब्लम अराइज होता है तब इसका यूज किया जाता है, ठीक है। ऑब्जर्व किया जाता है कि स्पेशली जो बच्चा है कहाँ पर प्रॉब्लम फेस कर रहा है, उस प्रॉब्लम को फाइंड आउट किया जाता है और उस प्रॉब्लम को ढूंढकर उसको इम्प्रूव करने की कोशिश किया जाता है ये डायग्नोसिस ASSESSMENT में। डायग्नोसिस ASSESSMENT में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है आपका फीडबैक। आपको formative Assessment, डायग्नोसिस ASSESSMENT की कुछ फीचर सिमिलर मिलेंगे, ठीक है, इसलिए कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो diagnosis feedback can help students in understanding. Diagnosis में जो फीडबैक देते हैं वो स्टूडेंट्स को अंडरस्टैंडिंग करने में कि वो what's a learning objective and have not been achieved and need additional work. Such types of feedback enable students to set specific learning goals and improve their learner autonomy. तो कहने का मतलब फाइनली यही डायग्नोसिस में कि आप प्रॉब्लम को ढूंढो, आप प्रॉब्लम को ढूंढ को कहाँ पर स्टूडेंट की प्रॉब्लम है उसको इम्प्रूव करो। तो इस प्रकार के ASSESSMENT को डायग्नोसिस ASSESSMENT कहते हैं। तो I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए आपका दिन बहुत ही अच्छा हो। प्लीज़ आप मुझे भी फीडबैक करें, फीडबैक लिखे कि वीडियो कैसा लगा, ठीक है, क्योंकि उस फीडबैक से मुझे बहुत ज़्यादा बेनिफिट होता है। मैं ज़्यादा आपकी आपकी आपके लिए मोटिवेट, आपके लिए वीडियो बनाने के लिए मोटिवेट होता हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो के साथ मिलते हैं, तब तक के लिए आपका दिन बहुत ही अच्छा हो, आप अपना ख्याल रखेंगे। Have a good day.